आज हम प्लसवन का अजन्ता टोपिक कर रहे हैं हमारा सबसे पहले टोपिक है अजन्ता सबसे पहले हम इसका करेंगे इंट्रोड़क्शन अब इंट्रोड़क्शन में क्या है कि सबसे पहले ये कहा है इसका नाम अजन्ता कैसे बढ़ा हम ये दो चीजे हैं आज क्लियर में हम करते हैं कि यह कहां है यह है महाराष्ट के औरंगा बाचिले में ठीक है और वहां पर जलगाउं से होते हुए हम अजन्ता गुफा के दरफ जाते हैं उसके बाद है इसका नामकरण कैसे हुआ इसके नामकरण दो रीजन थे जिसके कारण इसका नाम अजन्ता गुफा प जिसका मतलब यह होता है कि जहां कोई जन्ता आती जाती नए हो मतलब ए जन्ता जहां कोई जन्ता आती जाती नए हो इसलिए फर्स्ट तो यह है ए जन्ता सेटिन इसका जो पार्ट है वो है कि यहाँ पर एक एजंटा नाम का एजंटा नाम का एक गाउं होता था अजंटा के पास और एजंटा के नाम पर ही अजंटा नाम पड़ा दूसरी बात यह है कि इसकी खोज कैसे हुई अजंटा सेली की तो 1819 इस्वी में एक अंग्रेजो कियान की मदरास की एक टुकडी अपने सेलिकों के साथ निकली थी जिसे वो आगे बढ़ते बढ़ते आयों लगा लेजी शिकार की खोज में अजंटा दक पहुंच गए और व वहां पर जो है मुर्तिया और चित्र बने हुए है ऐसे है जंता की खोज हुए हमारा नेक्स्ट वीर है केव अब बात आती है गुफाओं की इसमें कितनी गुफाओं है इसमें है गुफाओं हमाल पास 30 पहले होती थी 29 अब उसके बाद में जो दीरे-दीरे गुफाओं के और खोज हुई तो गुफा पहले जैसे 29 तो अब 15 के आसपा से गुफा और मिली तो इनके नाम 15 कर और 15 कर रख दिये गए यानि कि है तो वैसे 30 कर लेकिन फोज होने के बाद ही टोटल जो है 30 कर हो गई है अब इन गुफाओं को 30 गुफाओं को डिवाइड किया गया है वह तो कैसे क्या गया है पहले तुम आपको यह बता देती हूं कि जो अजन्ता की जो गुफा है उसकी आकरती इस टाइप की है अर्द चंद्राकार और यहां से गुफाओं की स्टार्ट होती है 30 तक यानि कि अगर को शनाता है कि अजन्ता गुफाओं की शेफ कैसी है तो वह किते हैं चंद्राकार की है अब इसमें आपके क्या है यहां बं से स्टाइट होपर यहां 25 यहांकर 15 क लटी काई है और 30 कुफाओं को हमने जो दिवाइन गया है यहां पर हमारी 25 और यहांकर जो है मारी 5 है अब जो ये 25 गुफाई है इनको विहार बोला गया है और यहाँ पर जो ये 5 है इनको चेत्य गुफाई अब बात रती है कि विहार कौन सी थी और चेत्य गुफाई कौन सी थी बिहार गुफाई वो थी जिनोंने बोध बिक्षियों के लिए रहने का स्थान बनाया और चेत्य गुफाई वो थी जहां जो बोध बिक्षू थे पूजा करने के लिए जो स्थान बनाते थे वो चेत्य गुफाई होती थी अब आ पके दिमाग में याद हो कि चेटे जो भूफाई नाम कैसे, किस पर है, तो चेटे और स्टूप, आपके सिलेबस में वड़ी उस होंगे, चेटे और स्टूप, तो सबसे पहले ही कि पता देते हो कि चेटेun स्टूप क्या होता है, जैसे हमारे बड जो होते ही, बुज दिखार अस्तियों को और उनके उपर ऐसे परत चड़ाती जाती थी जिनको चट्य भी बहा देते थे और उनके तरफ अब चारोतरफ ऐसे वेधिकाई जो मैं तो अब यह है कि चेत्य कौन-कौन सी है और विहार कौन-कौन सी है जो हमारे पाद चेत्य गुफाई थी वह हमारे है गुफा नंबर 9, 10, 19, 26 और 29 यह वह गुफाई है जिनको बोध विक्षों ने पूजा का स्थान पनाया था और इसमें जितनी गुफाई जो बचव हैं जैसे 1, 2, 8 हो गई ठीक है फिर 11, 2, 18 हो गई यानकि ऐसे जितनी गुफाई जो बाकी बचव है는 वह हमारे हमारे है है टेक्नीक कि जो टेक्नीक होती है वह टेक्किनीक कौन सी हैmaid तो सबसे पहले से इस और किसा का दो read, कि दीवारों पर बनाए जाने वाला एक प्रोसेस है और दिवार को पेंटिंग बनाए जाती है उन्हीं और मूरल्स वोला जाता है Andrew theатr, जिसको हम बोलेगे निकी डटल कोटने अब दर्रीफ Algun दोट नुचिर्ट का किया। जादा से जादा वैसे तो fresco की बनी है जन्ता में painting लेकिन कही-ane यूज है अब is fresh go को भी हमने 2 इसो में कि या है इक log OB or of fresh go Thomas sheko का मिंगत क्या है पहले तो फ्रेस्य को बताती हूं कि जब हम अब plane जो है जैसे आख कर तो हमारा अपना एक बेस यान की द्हरातर जो थाइश उना परता था, और वह द्हरातर ट्यार करने के लिए जो प्रोसेस वो करते थे वो फ्रेस को बुला जाता था, अब नने परत चड़ाई है जैसे आज कल आप यूच लेले टे गास घुछा ले अट देटे आट अब आर्टिस्ट वहां सबका माइंड अलग होता है तो सबका अपना तरीका था कई चित्रकारों का या बहुत भिक्षो का मानना ये था कि अगर हम गीले पर पेंटिंग तो ज़्यादा लंबे समय तक रहेगी लेकिन कई का मानना यह था कि अगर हम सूखे पर प्रेंटिंग करेंगे यार्ट में लगाया है वो सूख करेगा जब हम प्रेंटिंग करेंगे तो कई होने उस पर की है तो यारे कि जो पेंटिंग उन्होंने सूखने के बाद की वह फ्रेस्च को सेक रिया और जिनों के गी लिट उस पर सर्फिस पर प्रिंटिंग की Cape वह उन्हों ने टेकनिक में प्रिंट्टिंग बना यहां प function CR इस नहीं के दों आपकी इसमें कि उन्होंने फिर इनी जल खोगी तर स्किन के लिज लीँ या कि उस से बनी यह बने हो उदों से visiting natural constitu मैं अजन्तामें किछे की अजन्ता में किन-की इत पर जो है बनें सब्जेकट से पहले में आपको चीज बताती हूँ कि अजन्ता एई state मैं ते ऑट जहां पर तीनों कलां का मिष्न होता है तिनो accessed कला कोई से हैं हमारी चितरकला मूर्ति कला वास्थ कला यही एक गुफा है जहांपर मिलेंगी ठीक है और यहांपर आपको बीलिंग्स भी मिलेंगी और यहांपर आपको चितर कलो यह त41 के चाहाँ ने जातक स्टोरी यहांति जो जातक की जहानिया होती है स्टोरिय लियू है और जातक स्टोडावम के सारे सारे के सारे हमारे वुद्थ यरु कि आपने जने पीछ पत्र पार .बुद्थ ने को जनमें उन computers और इन strains को जातक दो लग गया है यारि कि जो सिर्फ अजन्ता में और गुफा में जैसे जैन पे भी बनी है बुद्ध पे भी बनी है ब्राह्मन पे भी बनी है लेकिन अजन्ता एक ऐसे गुफा है जिसमें सिर्फ बुद्ध के ओपर ही चित्र भी बनेंगा और जो है मुर्तियां भी बनी है जो की बढ़नात्मक और अलंकारिक अब यह तीनों पाइट कैसे हैं मैं आपको बताती हूं सबसे पहले अलंकारिक जो होता है वो तर डेकोरेटिव चीजे जैसे हमको यह वारा सर्पेस है ठीक है अब अगर हम इसमें जैसे हम एक स्टोरी सुनाते हैं महालो जैसे महालो जैसे लेकोवे वाली स्टोरी सुनी है कि यहां पर एक को आपा दिखाए देता है दूसरी वार में लोगनाता है फिर पीता है ऑंप यह स्टोरी जो हमने प्रोसेस को सes जब बुद्धिकार जनम से लेकर अगर अगर मियुत्य तक तक जो प्रोसेस दिखाते हैं वह हमारा होता है रुपात्मक रुपात्मक यारि कि पूरा उसके डिटेर्ट्ट्र, सोरी वर्णात्मक वर्णात्मक है क्योंकि हमने एक चीज का वर्णन किया है वर्णात्मक एक ही चीज को डिटेर्ट्ट्र, से दिखाना वर्णात्मक उसके बाद हमारा है रुपात्मक रुपात्मक में क्या है कि हम एक ही पिच्चर में आपको प्लियर समझा दे कि वह बोलना क्या चाहता है जैसे की हमारी अजनता के ही टोपिक में है की मरना सेरो राजकमारी गुफाCU नूबर 19 तो उसमें की राजकमारी को एक यूं लगा लोग हो कि मरने की ही अवस्तामें दिखाया हुआ है उसका जो कलर है वो यलो कलर दिखाया हुआ है आस पास उसके जो है फ्रेंट्स वगेरा या परिवार के फैमिली मेंबर बैटे हुए उसके सिच्वेशन जो है बोडी की एकदम डाउन दिखाई दिखाया गया है यानिकि उसमें लग रहा है कि जो राजकमारी हो मरने वाली है एक सिंग में सब क्लियर हो गया उसके बाद दूसरी जो पैंटिंग दिखाई है उसमें जैसे गूड़ा इंसान है वो ऐसे फिंगर को ऐसे उपर करके और ऐसे डंडा हाथ में लेके ऐसे जैसे किसी को समझा रहा है कि वही समझ जाओ नहीं तो कुछ बुरा होने वाला है य जैसे हम ये चीजहें हैं और यहां कई बार फ्लैक कट गल कर देते हैं कई बार इनको डेकरेशन के लिए अनुली बना दी या पर परक्शी बना दिया कुछ भी कर दिया यानि कि फूल पतियों से पसू पक्षियों से हम किसी भीशे को अगर सजाते हैं तो बीकरेटिव हो अलंकारिक हो जाता है तो यानिकि जो हमारे सब्जेक्ट में थे वह अजन्ता में तीन रहे हैं पहला हमारा हो गया वर्णात्मक पिटे दूसरा हो गया रुपात्मक और अलंकारिक इसमें एक अलंकारिक में चीज़ हो रहा है जो यह कोई भी मतलब पिंटिंग बनाते थे चाहिवर्णात्मक और अगर उसमें पिछे स्पेस रह जाता है तो वहां भी बना देते थे ठीक है तीनों इनके हो गए सुप्जेक्ट पिरेंग उसके बाद आती है इनकी पिशेष्दा है कि अजन्ता गुफा की फिशेष्दा है क्या थे विशेष्दा सबसे बडवी पिशेष्दा है इसमें term duplication यानि कि रेखा जो रेखा चित्रन है यानि कि रेखा जो ड्रोइंग है वो हमारी इंडिया में फेमस है और सबसे बड़े रेखा के यानि कि जो एक्जामपल है हमारे अजन्ता में मिलते हैं यानि कि इससे जादा smooth ले में कोही भी आपको किसी भी art में किसी भी गुफा में आपको painting नहीं मिलेंगी जितनी अच्छी line drawing हमारी आजनता में है दूसरा आता है हमारा जो है color scheme जो है color scheme में क्या होता है कि यहां रसाइनिक और खली यानि कि जो चीजे हमने यहां पढ़ी है उनी से related ही हम जो है विशेश्ता ही बना देते हैं ठीक है हमारी line drawing होगी color होगी फिर इसमें एकता होगी unity कि जो हमने जितने हमारे कई figure होते हैं अग unity नजर नहीं आती लेकिन अगर उनी को जैसे मानासन राज कुमारी था उसके साथ साथ सब बैठे हुए है लग रहा है कि उसके उपर focus है तो एक unity है painting में तो वह उसमें होती है और उसके बाद हम बता दे इसमें काफी painting बनी है लेकिन हमारे slaves में जो है वो यह दो ही painting आती है पहले आते हैं पद्सपानी बोडिस्ताव और दूसरी आती मार किये थी किया तो दोनों ही से मनुकरशन को काटके बनाए गई है और यह रंगों का प्रयोग्तिह गया है और इसमें आटिस्ट जो को उननौन है अब बात ही है कि आप इसको लिखोगे कैसे, पाइंट पर बनाओगे, जैसे सबसे पहले आप इसका लिखोगे नाम, यारि कि पेंटिंग का नाम क्या है, आप ये डाल दोगे यहां पेंटिंग का नाम, उसके बाद मुना लो आप लिखोगे कि चितरकार, ठीक है, चितरकार अब बदाया कि बाकातर काल था, उसका में काल जो था, और अगर शैली पूछी जाए, तो शैली उमारी बोध शैली होगी, अगर पूछा जाए कौन सी शैली है, तो ये बोध शैली है, बोध शैली है, ठीक है, सबसे पहले आपके जो इस पांचे पॉइंट बनेंगे, अगर आपने अगर ये पेंटिंग देखी है, उनकी जो पोजिशन अगर आपको पता है, तो आप इन दोनों पेंटिंस की है, जो है, डिटेल कर सकोगे, जैसे जो है, पदम पानी बोधिस्तव में क्या था, जो बूध है, वो किस सिचुएशन में खड़े है, उनके हाथ प अपनी पोडी को तीन हिस्तों में ऐसे घुमाते हुए वो खड़े है, तो उनकी आखें जैसे नेरमल दिखाई हुई है, बोडी पार्ट जैसे एक ले में दिखाया हुए है, एक हाथ में स्मूथ फूल पकड़ा हुए है, जो आखें वो अदखुली सी आखें है, ठीक है, और बालक जो है, उन्होंने सिर्फे मुकट पैना हुआ है, मनी दिखाई हुए है, या आयू नवालो, गले में माला पैनी हुए है, उनके जो बोडी स्ट्रक्चर है, कैसा है, कपड़े कैसे पैने हुए है, मतलब जो जैसे वो खड़ा है, अगर वो आपको डिटेल याद ह है, तो आप इसके डिटेल कर दोगे, फिर सेक्ड़ पार्ट में का मार दीजे, मार दीजे समता है, या पर मार क्या होता है, मार दीजे है, या जब बुद्ध तपश्या में बैठे थे, तो उनकी तपश्या भंग करने के लिए काम देव आए थे, और अपने साथ जैसे रा पर आप जो उनकी थी, उसी के नापर मार दीजे स्प्रिंटिंग का नाम पड़ा था कर दो उनकी मतले मार क्याद़ी सुगमझ काम वाल पर एह जो के लिए स्टक्ताओत है, म् अपने साथ जाए चुश्या भंग कामार के या जापनले काम?